दोस्तों, आप देख रहे हैं sundar bihar. देखिए, machhli को शिकार करने के लिए कौन सा समय सही होता है, इसके बारे में इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों देखिए, जब भी आप देखेंगे मौसम गर्म है, यानी गर्मी के मौसम में, बरसात के मौसम में मौसम गर्म है, हवा बिल्कुल स्लो चल रहा है, इसका मतलब कि उस दिन शिकार होगा। उसका पहचानने का लक्षण दो तीन तरीका से है। देखिए, अभी आप इस वीडियो में देखेंगे, यहाँ पर पानी के अंदर देखिए किस तरह से machhli मुंह उठा ऊपर उठा करके चल रही है। सब जो ये छोटी मछलियां हैं, लेकिन ये सिग्नल देता है कि आज शिकार होने का संभावना ज़्यादा है, बड़ी machhli का शिकार हो सकता है। दोस्तों, तो जब भी आप कहीं शिकार करने जाएं जहाँ पे जहाँ पर पानी ठहरा हुआ है और गर्म मौसम है, यानी हवा जो है बिल्कुल स्लो चल रहा है, और आप देखेंगे यहाँ पर किस तरह से machhli जो है, छोटी छोटी machhli जो है पानी के ऊपर मुंह उठा के चल रही है, तो इस मौसम में आप कार्प machhli का शिकार करना चाहते हैं तो बेहतर होगा। लेकिन ध्यान रखना है, जब भी आप कार्प machhli का शिकार करें तो शिकार करने के समय में आपका जो हुक है पानी के मिडिल वाले हिस्सा में होना चाहिए, क्योंकि जिस तरह से ये छोटी मछलियां पानी के ऊपर चल रही हैं, उसी तरह से बड़ी machhli जो होती है वो पानी के मिडिल वाला हिस्सा में आ जाती है और घूमती रहती है। तो कभी भी पानी के मिडिल वाला हिस्सा में हुक रखना चाहिए आपको। अगर आपको पानी के गहराई का अंदाज़ा नहीं है तो सिर्फ दो मीटर पानी से नीचे हुक रखेंगे, उससे ज़्यादा नीचे नहीं रखेंगे और बेहतर शिकार होगा। आपको पहचान कराने के लिए मैं यहाँ वीडियो में दिखा रहा हूँ। देखिए, जब भी इस तरह से machhli ऊपर घूमती रहेगी तो समझ लीजिए कि आज अच्छा शिकार होगा, ये पहचान है। हवा अगर तेज़ है तो उस दिन आप प्लान कैंसिल कर दीजिए, अगर बहुत तेज़ हवा है तो कैंसिल कर दीजिए, उस दिन शिकार नहीं होगा, अगर मिलेगा भी तो कम मिलेगा। इसके लिए अगर मौसम इस तरह से गर्म है, यानी गर्म मौसम है, हवा रुका हुआ है, तो आप अपने साथ में छाता लेकर के जाएं कभी भी शिकार करने के लिए। और इसी मौसम में शिकार होता है। आप सुबह छः बजे, पाँच बजे, छः बजे घर से निकले और नौ से दस बजे तक आप शिकार करेंगे, उससे ज़्यादा समय तक नहीं रुकेंगे। फिर आपको अगर ज़्यादा शिकार करना है तो दो ढाई बजे के बाद से आप शाम को चार पाँच छः बजे तक शिकार करेंगे और इस तरह से बेहतर शिकार होता है। दोस्तों, मेरे दिखाने का मकसद यहाँ पे यही था कि देखिए, जब भी आपको इस तरह से machhli पानी के ऊपर ज़्यादा तैरती हुई दिखाई दे, समझ लीजिए कि उस दिन ज़्यादा शिकार होगा। दोस्तों, जब भी गर्मी हो, यानी कि हवा बिल्कुल ठहरा हुआ है, और देखिए यहाँ पर कैसे machhli मुंह उठा ऊपर उठा करके चल रही है। अगर बरसात के मौसम में इस तरह से machhli मुंह ऊपर उठा के चलती है, छोटी छोटी मछलियाँ, और हवा रुका हुआ है, तो समझ लीजिए कि आज बारिश होने का संभावना है, बारिश ज़्यादा हो सकती है।
तो अगर जब जब भी आप बड़ी machhli का शिकार करना चाहें तो दो तरीका से कर सकते हैं। या तो अभी आकर के शिकार कीजिए, जैसे यहाँ पे machhli दिखाई दे रही है, या तो रुक जाइए, बारिश होने का इंतज़ार कीजिए और बारिश हो करके रुक जाता है उसके बाद से आप आ करके शिकार कीजिए। लेकिन बारिश हो करके रुक जाएगा तो आपको शिकार करने के लिए दो तरीका से शिकार करना होगा होगा। अगर कार्प machhli का शिकार करना चाहते हैं तो इस तरह से साफ पानी में शिकार कीजिए, और बुआल machhli, मांगुर machhli, इस स्नेक हेड machhli का शिकार करना चाहते हैं तो आप इस तरह से, जैसे यहाँ पे देखिए, वहाँ देखिए किनारे के तरफ हिस्सा में, किनारे की तरफ घास पतवार है, इस ऐसे जगह पर कार्प machhli ज़्यादा जो है, कार्प machhli के अलावा बड़ी machhli जो ऐसे बुआल machhli हो गई, स्नेक हेड हो गई, ये सब मछलियाँ होती हैं। यहाँ पर देखिए इधर भी। तो अगर कार्प machhli का शिकार करना चाहते हैं तो इस तरह से साफ पानी में शिकार करेंगे। बुआल machhli का शिकार करना चाहते हैं या स्नेक हेड मांगुर machhli का शिकार करना चाहते हैं तो इस तरह के लोकेशन पर कीजिए, यानी आगे की तरफ घास होना चाहिए और पीछे थोड़ा सा इधर किनारे की तरफ साफ होना चाहिए। तो ऐसे जगह पर आप बुआल machhli, मांगुर machhli, स्नेक हेड का शिकार कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना है, बारिश खुलने के बाद से आप ऐसे लोकेशन का चुनाव करें जहां पे पानी ढल रहा हो। जैसे मान लीजिए ये ऊंचाई वाला जगह है, यहाँ पर देखिए ये ऊंचाई वाला जगह, अगर यहाँ से पानी ढल करके, यहाँ से पानी ढल करके अगर ऐसे नीचे जा रहा है तो मतलब समझ लीजिए कि यहाँ पर आप बुआल machhli, मांगुर machhli का शिकार कर सकते हैं। इस जगह पे ऐसे होता है कि बड़ी machhli जो होती है वो छोटी मछलियों को पकड़ने के लिए यहाँ पे आती है और आसानी से शिकार होता है। तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखिएगा, ध्यान रखने के बाद से आप शिकार करेंगे। मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ दोस्तों, देखिए इस लोकेशन को, जब भी आपको शिकार करना हो, अगर machhli पानी के ऊपर तैर रही है, छोटी छोटी machhli, इसका मतलब कि शिकार होने का संभावना है, हवा रुका हुआ है यानी हवा स्लो चल रहा है, तो आप आसानी से शिकार करेंगे। अगर संभावना इस टाइम में रहता है बारिश होने का, तो अगर बारिश होकर के रुक गया है तो आप तुरंत आइए और तुरंत आकर के कार्प machhli का शिकार करना हो तो ऐसे साफ पानी में करेंगे, और बुआल machhli, स्नेक हेड का शिकार करना होगा तो ऐसे घास वाला जगह पर किनारे की तरफ आप हुक डालेंगे और हुक डाल करके शिकार करेंगे। इसका ख्याल कीजिएगा, ये दोनों तरीके से शिकार होता है। लेकिन हवा ठहरा है तब भी शिकार कर सकते हैं, अगर बारिश होकर के रुक गया है उसके बाद भी शिकार कर सकते हैं। दोनों तरीके से शिकार आपको मिलेगा। लेकिन जिस दिन हवा तेज़ चल रहा है उस दिन आप प्लान कैंसिल कर दीजिए, शिकार मिलने का संभावना कम रहता है। कभी भी गर्मी के मौसम में आइए दोस्तों शिकार करने के लिए, छाता साथ में रखिए ताकि आप धूप गर्मी से बचे, आप सेहतमंद रहें और शिकार करें। ओके दोस्तों, sundar bihar देखने के लिए धन्यवाद। Thank you, शुक्रिया।